हलो दोस्तों आज बनाएंगे वेज ममूज की रेसिपी, बहुती सॉफ्ट बनेंगे, बिल्कुल बजार जैसे, साथ में बनाएंगे म्योनिज, जिसे आप बहुती आसानी से घर पे बना के तयार कर सकते हो, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगी तो प्लीज लाइक सस् 200 ग्राम बंदगो भी लिया, इसे भी कद्धू कस कर लिया है, इसे भी डाल लेंगे, आप यहाँ पर अपनी पसंद की और सबजी अभी एड़ कर सकते हैं, बंदगो भी जरू डालें, यह मुमूज में जरू डलती है, नमक डालके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, इसमें दो चमच तेल भी एड़ करेंगे, तेल से एकदम सॉफ्ट बनी रहती है, इसे मिक्स करके 10 मिनिट के लिए से ढखके रख देंगे, आप मुमोज बनाने के लिए आटा तयार कर लेते हैं, यह दो कप आटा लिया है, इसमें नमक डालेंगे, तेल हमें अभी नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका कड़ा आटा गूद के तयार कर लेंगे, बिल्कुल जिस तरह पूडियों का मड़ता है, वो ही आटा हमें बनाना है, एकदम टाइट आटा गूद के तयार किया है, जिससे मुमोज की पूडिया जो बनाएंगे हम, एकदम सही अब इसमें एक चमच तेल डालेंगे उपर से और इसे हाथ से मलते हुए इसे 10 मिनिट के लिए ढक्के रख देंगे आटा हमारा लग गया है अब मियोनीज तैयार कर लेते हैं इतने मियोनीज के लिए मैंने एक कप दूद लिया है एक उबला हुआ आलू लिया है उसे मैस कर इसे भी डाल देंगे थोड़ा नमक डालेंगे एक चमच चीनी डालेंगे आप इसमें घर की फ्रेश मलाई डालेंगे आपके पास बजार बाली हो तो आप बजार बाली भी डाल सकते हैं दो चमच मलाई एड़ करेंगे जार का धकन लगाके इने बारिक पीस लेंगे देख मियोनिज खतम हो जाएद है आप भी फटा पट इस तरह बना सकते हैं 10 मिनिट हो गी है सब्जियों को भी देख लेते हैं देखिए कितना पानी छोड़ा है सब्जियों ने एक साफ कॉटन का कपड़ा लेंगे और उसमें हम इन सब्जियों को डालके पिछोड लेंगे ताकि इनका सारा पानी निकल जाए अगर हम इस तरह नमक लगा के नहीं रखेंगे सब्जियों में तो बाद में मुमोज बनाते टाइम दिक्कत आएगी इसलिए पहले इनका सारा पानी निकाल देते हैं आप इस पानी को फैकिएगा मत आप चाहें तो इसका सूप बना के भी पी कि हमने इसमें तेल लगाया था उसकी वज़े से हमारी एकदम बढ़िया बनी हुई है अब इसमें कुछ और एड़ कर लेते हैं ये दो हरीविट्च लिए ने बारिक काट लिया इनने डाल रहे हैं थोड़ा पनीर है इसे भी हाट से मेश कर लिया इसे डाल देंगे पनीर अच्छा लग गया है बढ़िया इसे जरासा और हाथ से मुक्के मारेंगे और इसे सही से सेट करेंगे अब इस तरह इसकी बारिक बारिक लोई तोड़ेंगे हमें ज्यादा मोटी लोई नहीं तोड़नी पूड़ी लोई ही तोड़ेंगे वरना हमारी मोमोज की जो हम इस तरह इसे बेल लेंगे देखिए कितनी पतली बिली है एक दम हमें इस तरह ही पतली बेलना है जो हमने बंद गोवी का मसाला बनाया है उससे चमच भरके इसमें डालेंगे और चारो तरफ के नारो पेस के पानी लगाएंगे उंगली से इस तरह उठाते हुए आधा इध अब इसी तरह दूसरा बना लेते हैं यहाँ भी एक लोई लिया है इसमें स्टिफिंग डालेंगे चारो तरफ पानी लगाएंगे उंगलियों से इसे उठाते हुए इसके उपर इस तरह दबा के रख देंगे इस तरह हम इससे चारो तरफ से कौने बंद कर देंगे और इस पूड़ी के चारो तरफ पानी लगाएंगे इसे इस तरह उठाते हो इसकी प्लेटस बनाएंगे इधर से भी और दोनों तरफ से आधे में हमें इसकी प्लेट बनानी है और आधा इसी तरह छोड़ के इसे इस तरह चुपका देंगे ये भी डिजाइन बहुत अच्छा लगाएंगे चारों तरफ इसे कडाई के ऊपर सेट कर देंगे एक मुमोज करके रख देंगे सारे पांवह नेकर निए इसे 15 मित के लिए निए ढटक के अच्झा से स्टीम लगा देंगे 15 मित बाद देख लेते हैं मुमोजा और मुमो व वाली चटनी इसके विगर तो मुमोज अदूर है बहुत ही टेस्टी लगती है यह बहुत इस्पाइसी होती है आप इसकी वीडियो मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं देखे फाइनली हमारे मुमोज बनके तैयार है और यह कितने ट्रांसपेरेंट है सबजिया इन में से अल कीजिए धन्यवाद